नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा Daily Chhattisgarh current affairs series में। आज हम 15 सितंबर के currentaffairs के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। साथ ही साथ इसी तरह के करंट अफेयर वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस youtube चैनल को। चलिए, पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। छत्तीसगढ में मुख्यमंत्री बाल संदर्भ योजना के तहत वर्ष 2022-23 में कितने बच्चों को लाभान्वित किया गया है? एक दशमलव छियालीस लाख बच्चों को लाभान्वित किया गया है। छत्तीसगढ की बैडमिंटन खिलाड़ी आकर्षी कश्यप ने विश्व रैंकिंग में कौन सा स्थान हासिल किया है? अड़तीसवां स्थान हासिल किया है विश्व में और भारत में दूसरे नंबर की खिलाड़ी बनी है। छत्तीसगढ में राज्य स्तर पर आयुष्मान भव योजना का शुभारंभ निम्न में से किसने किया है? श्री टी एस सिंहदेव जी ने किया है। छत्तीसगढ में त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं को पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर कुल कितने करोड़ रुपए जारी किए गए हैं? पांच सौ बैसठ करोड़ पचास लाख रुपए जारी किए गए हैं। छत्तीसगढ में पोला त्योहार कब मनाया जाता है? भादो अमावस्या में मनाया जाता है। हाल ही में किस नदी के किनारे तरीघाट में दूसरी शताब्दी का लूडो जैसा पासा मिला है? खारून नदी के किनारे मिला है। किस जिले में सिहावा कर्णेश्वर रामायण महोत्सव का आयोजन किया गया था? धमतरी में किया गया था। दूरस्थ क्षेत्रों में बैंकिंग सेवाएं पहुंचाने में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए सम्मानित बीसी बैंक सखी खेमेश्वरी तिवारी छत्तीसगढ किस जिले से संबंधित है? गरियाबंद जिले से संबंधित है। मनरेगा के अंतर्गत 100 दिनों का रोजगार देने में छत्तीसगढ पूरे देश में कौन से स्थान पर है? पहले स्थान पर है। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है, छत्तीसगढ में पशु उपचार की सुविधा बढ़ाने के लिए कितने नए पशु औषधालय प्रारंभ किए जाएंगे? 25 नए पशु औषधालय प्रारंभ किए जाएंगे। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। केंद्र सरकार की स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में छत्तीसगढ के Raipur जिले को कौन सा स्थान मिला है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 16वां स्थान मिला है। केंद्र सरकार की स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक की आबादी वाले 47 शहरों में Raipur को 16वां स्थान मिला है। Raipur को इस सर्वे में पहली बार शामिल किया गया था। इस सर्वेक्षण में 200 अंकों में से Raipur को एक सौ उनहत्तर दशमलव पांच अंक मिले हैं। इस रिपोर्ट के जारीकर्ता जो हैं वो केंद्रीय पर्यावरण एवं जलवायु मंत्रालय हैं। दोस्तों, इस सर्वेक्षण में जो टॉप 3 जो शहर रहे हैं उसमें पहले नंबर पर इंदौर है जो मध्य प्रदेश में है, आगरा दूसरे नंबर पे था और महाराष्ट्र का जो ठाणे है ना ये तीसरे नंबर पे था। ये जो है ना दोस्तों, ये national international current affairs की दृष्टि से ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के लिए केंद्रीय मंत्रालय ने शहरों को 3 श्रेणियों में बांटा गया था। 10 लाख से अधिक आबादी वाले 47 शहरों को पहली श्रेणी में रखा गया था, वहीं 3 से 10 लाख आबादी वाले 44 शहरों को दूसरी श्रेणी में और 2 से 3 लाख आबादी वाले 40 शहरों को तीसरी श्रेणी में रखा गया था। इस प्रकार कुल 131 शहरों में एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग कमेटी द्वारा कराए गए सर्वे द्वारा रैंकिंग हेतु निरीक्षण उपरांत मूल्यांकन के आधार पर रैंकिंग घोषित की गई है।
दोस्तों, आपको एक बात को यहाँ पे ध्यान में रखना है कि जो स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 हुआ था उसमें तीन श्रेणियों में सर्वेक्षण किया गया था, जिसमें से एक श्रेणी थी 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहर। इस सैंतालीस शहरों में Raipur को सोलहवां स्थान मिला है। ठीक है, अगला प्रश्न है, Raipur जिले के कितने स्वामी आत्मानंद स्कूलों में एआई क्लब बनेगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, तीन स्कूलों में एआई क्लब बनेगा। Raipur जिला में कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे की उपस्थिति में Raipur जिला प्रशासन और आई जेब्रा के मध्य एमओयू हुआ है, जिसके तहत Raipur जिले के तीन स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट इंग्लिश मीडियम स्कूल में डेटा एआई क्लब का गठन किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने स्वतंत्रता दिवस पर अगले शिक्षा सत्र से स्कूली बच्चों के पाठ्यक्रम में artificial intelligence, machine learning, internet of things जैसी अत्याधुनिक तकनीकी की जानकारी पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की है। जिला प्रशासन Raipur यह महत्वपूर्ण कदम उठाने वाला छत्तीसगढ़ का पहला जिला बना है। गौरतलब है कि आई जेब्रा एआई अमेरिकी कंपनी है जो एआई के क्षेत्र में कार्य कर रही है। इसका उद्देश्य युवाओं को एआई के प्रति शिक्षित करना है। अगला प्रश्न है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए बस्तर संभाग के कितने महिलाओं को नई दिल्ली बुलाया गया था? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, दो महिलाओं को नई दिल्ली बुलाया गया था। नई दिल्ली में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए इस साल महिलाओं को बुलाया गया है। इन महिलाओं में बस्तर संभाग के बस्तर और कांकेर जिले की एक एक महिलाएं कृषि विभाग के एक अधिकारी के साथ दिल्ली पहुंच गई थी। कृषि विभाग ने बस्तर संभाग से जिन दो महिलाओं को इस शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए भेजा, उसमें से बस्तर जिले के बस्तानार ब्लॉक की रहने वाली संगीता कश्यप रीपा में काम कर रही हैं। इसके अलावा निर्मला भास्कर भी कांकेर जिले के भानी प्रतापपुर में एक समूह में काम कर महिलाओं के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बनी है। ध्यान रखें दोस्तों, आपको इस प्रश्न को दूसरे तरीके से कैसे पूछेगा कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए बस्तर संभाग से किन महिलाओं को बुलाया गया है। ऑप्शन ए में आपको संगीता कश्यप दे देगा, ऑप्शन बी में आपको निर्मला भास्कर दे देगा, सी में ए और बी दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न भी यहाँ से बनता है, आपको ध्यान रखना है। बस्तर संभाग से दो महिलाएं गई थी, जो एक संगीता कश्यप थी और दूसरी जो थी ना वो निर्मला भास्कर थी। ठीक है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, नाम भी आपको ध्यान में रखना है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले राष्ट्र अध्यक्षों को, को बस्तर और कांकेर में लघु धान्य फसलों की खेती के बारे में जानकारी देने के साथ साथ उन्हें इसके खाने से होने वाले फायदों के बारे में बताएंगी। और इस सम्मेलन में भाग लेने वाले दस राष्ट्र अध्यक्षों को प्रतीक के रूप में इन खाद्य सामग्रियों से बनाए गए पैकेट को प्रतीक के रूप में देंगी।
अगला प्रश्न है, जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में उत्कृष्ट कार्य के लिए छत्तीसगढ़ के किस आकांक्षी जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, नारायणपुर जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नारायणपुर जिले को आकांक्षी जिले के अंतर्गत जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में उत्कृष्ट कार्य के लिए प्रशस्ति पत्र से केंद्रीय जल शक्ति, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने सम्मानित किया है। केंद्र सरकार द्वारा जल जीवन सर्वेक्षण 1 अक्टूबर 2022 से 30 जून 2023 तक कराया गया। इसमें आकांक्षी जिलों के अंतर्गत नारायणपुर जिले का कार्य उत्कृष्ट पाया गया है। नारायणपुर जिले के लिए जल जीवन मिशन के लिए 30,322 परिवारों तक शुद्ध पेयजल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया था। इनमें 18,072 घरों तक नल कनेक्शन पहुंचाया जा चुका है और 14 ऐसे गांव हैं जहां 100% परिवारों को नल कनेक्शन दिया जा चुका है। अब तक छत्तीसगढ़ राज्य के कुल 422 ग्रामों को हर घर जल प्रमाणीकरण किया जा चुका है। उल्लेखनीय है कि नारायणपुर जिले के दो विकासखंड ओरछा और नारायणपुर भी इसमें शामिल हैं। अगला प्रश्न है, जल जीवन मिशन के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में कितने प्रतिशत परिवारों को शुद्ध पेयजल के लिए घरेलू नल कनेक्शन दिया जा चुका है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 60% परिवारों को नल कनेक्शन दिया जा चुका है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत शुद्ध पेयजल पहुंचाने का काम मिशन मोड पर किया जा रहा है। वर्तमान की स्थिति में छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा औसतन प्रतिदिन 7000 घरेलू नल कनेक्शन की उपलब्धि अर्जित की जा रही है तथा 60% परिवारों को घरेलू कनेक्शन दिया जा चुका है। अब तक राज्य के कुल 422 ग्रामों में हर घर जल प्रमाणीकरण किया जा चुका है। उल्लेखनीय है कि नारायणपुर जिले के दो विकासखंड ओरछा और नारायणपुर भी इसमें शामिल है। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, 14 सितंबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी दुनिया में चौथी ऐसी भाषा है जो सर्वाधिक बोली जाती है। पूरी दुनिया में 80 करोड़ से अधिक लोग हिंदी भाषा बोलते और समझते हैं। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत के संविधान द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में अपनाया गया था और पहली बार वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया गया था। अंग्रेजी सहयोगी आधिकारिक भाषा है और राज्यों के साथ संवाद करते समय इस्तेमाल किए जाने वाली भाषा है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे गोयल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एस सोमनाथ जी को गोयल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। और एस सोमनाथ कौन है? अभी वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। डॉक्टर के सिवान पूर्व इसरो के अध्यक्ष थे। श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ये जो है ना, ये भारत की राष्ट्रपति हैं जो अभी हाल ही में छत्तीसगढ आई थी और छत्तीसगढ में महामाया मंदिर के दर्शन करने वाली पहली राष्ट्रपति बनी है। ठीक है, अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ को गोयल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग के बाद एस सोमनाथ को कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय गोयल शांति पुरस्कार से सम्मानित करेगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन प्राप्त हुआ है? इसका सही उत्तर है option A Vijayawada railway station को ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाण प्राप्त हुआ है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो हुबली रेलवे स्टेशन है ना, ये भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे भोपाल रेलवे स्टेशन जो है इसे वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन का टैग मिला है। और गुवाहाटी रेलवे स्टेशन जो है ना वो असम में है और इसे अभी हाल ही में पूर्वी रेलवे का पहला रेलवे स्टेशन बना है, जहां ईट राइट स्टेशन के प्रमाण पत्र से सम्मानित हुआ है यह रेलवे स्टेशन। ठीक है, विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्लेटिनम की उच्चतम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन मिला है। विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को पर्यावरण मानकों में सुधार और यात्रियों को पर्या-, पर्यावरण अनुकूल सेवाएं प्रदान करने के प्रयासों के लिए प्रमाणन मिला है। इस स्टेशन की रेटिंग 2019 में गोल्ड से अपग्रेड होकर 2023 में प्लेटिनम हो गई है। दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ में कॉमर्स स्ट्रीम के छात्रों के लिए world class centre of excellence की स्थापना कहां की जाएगी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.